रिश्ता तोड़ने से नाराज युवक गाड़ियां लेकर पहुंचा क्यामसर। ग्रामीणों ने दो को पकड़कर की धुनाई, गंभीर हालत में युवकों को jhunjhunu किया रेफर। क्यामसर गांव में ग्रामीणों ने दो युवकों की जमकर धुनाई कर दी। युवकों को पुलिस chirawa अस्पताल लेकर आई, लेकिन हालत गंभीर होने पर दोनों को jhunjhunu रेफर कर दिया गया। मिली जानकारी के अनुसार खिरोड़ निवासी युवक विकास मीणा की सगाई क्यामसर की एक युवती से पाँच साल पहले हुई थी, लेकिन करीब साल भर पहले युवक के बारे में बदमाश प्रवृत्ति का होने की जानकारी मिलने पर युवती के परिवार ने करीब साल भर पहले रिश्ता तोड़ दिया। इसके बाद युवती का अन्य जगह रिश्ता कर दिया गया। युवती का अब दो दिन बाद विवाह होने वाला है। इसी को लेकर गांव में युवती की बिंदोरी निकाली जा रही थी। इसी दौरान युवती से रिश्ता तोड़ने से नाराज विकास मीणा गाड़ियों में बदमाशों को लेकर गांव में आया और ग्रामीणों को युवती को ले जाने की धमकी देने लगा। इससे गुस्साए ग्रामीणों ने युवक और उसके साथियों को पकड़ना चाहा, लेकिन युवक साथियों के साथ गाड़ियों में भाग निकला और गाड़ियां sultana की ओर ले गया। ग्रामीणों ने भी गाड़ियों से उसका पीछा किया। युवक इसके बाद पदमपुरा के पास एक कच्चे बंद रास्ते की ओर गाड़ी ले गया। यहां पर रास्ता बंद देख युवक और अन्य साथी गाड़ी से उतरकर भागने लगे। ग्रामीणों ने इनका पीछा किया और युवक विकास मीणा और उसके एक साथी संदीप को दबोच लिया। ग्रामीणों ने दोनों की जमकर धुनाई कर दी। इसी बीच सूचना मिलने पर sultana चौकी प्रभारी राजेश जांगिड़ के नेतृत्व में मौके पर पहुंचे और घायलों को chirawa अस्पताल लाया गया। यहां पर दोनों को तुरंत प्राथमिक उपचार दिया गया। हालत गंभीर होने पर दोनों युवकों को jhunjhunu के बीड़के अस्पताल रेफर कर दिया गया।
डेंगू का डंक से कैसे बचे, जानिए सीनियर डॉक्टर जितेंद्र यादव से। डेंगू का डंक लगातार ओपीडी में मरीजों की संख्या में इजाफा देखा जा रहा है। डेंगू के डंक से बचने के लिए क्या उपाय होने चाहिए और इस रोग के क्या लक्षण हैं, इसको लेकर chirawa के सीनियर डॉक्टर जितेंद्र यादव से बातचीत की गई। जानिए उन्होंने क्या उपाय और लक्षण बताए हैं।
जी सर बताएं।
हम्म, जैसा कि पता है आपको, मलेरिया और डेंगू दोनों ही मच्छर के काटने से फैलने वाली बीमारी हैं। तो इनसे बचाव के लिए तो सबसे पहले मच्छरों का रोकथाम करना ज़रूरी है। तो मच्छरों के रोकथाम के लिए अपने घरों के आसपास, घर में कूलर वगैरह में पानी को इकट्ठा नहीं रखें। हफ्ते में एक बार ज़रूर उसे साफ़ करें, सुखाएं और सुबह शाम के टाइम जो घूमते टाइम अपने पूरे बाजू के कपड़े पहनने हैं।
खान पान में क्या चेंज होना चाहिए जैसे मौसम के बदलाव के साथ?
खाने का मलेरिया से रिलेटेड
नहीं, जैसे मौसम चेंज हो रहा है, सर्दी जुकाम के जैसे केस भी बढ़ रहे हैं, उसके रिगार्डिंग क्या?
हम्म, खाने पीने में जो ठंडी चीज़ें हैं वो नहीं लें, फ्रिज में रखे हुए सामान का कम से कम उपयोग करें।
लक्षण क्या होते हैं इस रोग को लेकर?
सर में दर्द होता है, उल्टी आती है, तेज बुखार आता है, सर्दी लग करके जी मिचलाता है।
ये कैसी मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना जिसमें किसानों को ही हो रहा है नुकसान। मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना शुरू हो चुकी है, लेकिन किसानों को इस योजना का लाभ मिलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। दरअसल राज्य सरकार इस योजना के तहत 15 किलो चना किसानों को दे रहा है। इस योजना का लाभ वो ही ले सकता है जिसके पास तीन बीघा जमीन हो। सामूहिक जमीन है तो तीन बीघा जमीन होने के बावजूद भी इस योजना का लाभ नहीं उठा सकता। इस योजना को लेकर अखिल भारतीय किसान सभा के जिला उपाध्यक्ष बजरंग सिंह बराला ने सवाल खड़े कर दिए हैं। उन्होंने कहा है कि वैसे तो किसानों को मुफ्त में चना देने की बात कही जा रही है, लेकिन जब तक किसान चक्कर लगाकर इस योजना का लाभ लेने के लिए पहुंचता है, तब तक किसानों को इतने पैसे खर्च करने पड़ जाते हैं कि इस निःशुल्क योजना को लेकर कुछ नहीं बचता है।
अब कृषि विभाग की तरफ से पंद्रह किलो चने मिल रहे हैं किसानों को, और वो चना उस आदमी को मिल रहे हैं जो तीन बीघा ज़मीन है और हिसार की ज़मीन है, कुएं का बिजली कुआ, बिजली का कुआं है। बाकी जो समर सांझे में जो जिसकी ज़मीन है उनको नहीं मिल रही है, चाहे उसको छः बीघा आठ बीघा ज़मीन है तो उसके पाँची में छः आठ बीघा नहीं दे रहे हैं। उनका हिसाब निकाल के अलग अलग करके नहीं कहते हैं कि आपके तीन बीघा ज़मीन नहीं है, उसको चना नहीं मिल रहे। उनको क्यों नहीं मिल रहा चना? दूसरी बात, पंद्रह किलो ही क्यों दे रहे हो? ज़मीन जिसके पास में दस बीघा है तो दस बीघा देना चाहिए। और फ्री नाम का फिर क्यों गुमराह कर रही सरकार किसानों को? फ्री नाम का कुछ नहीं है। ई मित्र पर जाकर के कटवाता है, जमाबंदी कटवाता है, बिजली का बिल कटवाता है, और जन आधार की फोटो करवाता है। किसी पास व्हाट्सएप पर है तो उसके तो और भी ज़्यादा पैसे लेते हैं। पैसे की लूट हो रही है और काम नहीं बन रहा। काम बनता तब तक पंद्रह किलो चने का किराया पैसा खर्च हो जाता है। इसलिए क्या फ्री है बताओ?
लाखू गांव में चल रही श्रीमद् भागवत कथा के चौथे दिन कृष्ण जन्मोत्सव मनाया। शहर के निकट लाखू गांव में चल रही श्रीमद् भागवत कथा के चौथे दिन श्री कृष्ण जन्मोत्सव का आयोजन हुआ। इसमें बाल कृष्ण की जन्म की सजीव झांकी सजाई गई। इस दौरान बड़ी संख्या में श्रद्धालु मौजूद रहे तथा श्रद्धालुओं ने बाल कृष्ण के जन्म पर खूब डांस किया। बता दें कि विद्या देवी रामोतार गोयल दिल खुश परिवार की ओर से आयोजित इस कथा में वृंदावन के कथावाचक राधिका शरण महाराज कथा का रसपान करवाया है तथा बाल कृष्ण के जन्मोत्सव के प्रसंग का प्रवचन सुनाया। इस मौके पर बाल कृष्ण की झांकी ने सभी का मन मोह लिया। कथा में यजमान विद्या देवी रामोतार गोयल, चंदा देवी राधेश्याम गोयल, बिंदु देवी अशोक गोयल, अंजू जितेंद्र गोयल, बबीता विजेंद्र गोयल, अनिशा मनीषा, सुमन किशनलाल, विकास, अंजू भिवानी आदि कई मौजूद रहे।
pilani विधायक के पिता के निधन पर श्रद्धांजलि देने पहुंचे सचिन पायलट। pilani विधायक जेपी चंदेलिया के पिता नथमल चंदेलिया के निधन पर कांग्रेस के बड़े नेता श्रद्धांजलि देने के लिए उनके निज निवास जयपुर पहुंच रहे हैं तथा pilani विधायक चंदेलिया को ढांढस बंधा रहे हैं। राजस्थान के पूर्व उप सीएम सचिन पायलट व विप्र कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष महेश शर्मा, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रशांत शर्मा आदि पहुंचे तथा दिवंगत नथमल चंदेलिया की फोटो के समक्ष पुष्प अर्पित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। ये जानकारी सुशील कुमार काजड़ा शर्मा ने दी है। आपको बता दें कि pilani विधायक जेपी चंदेलिया के पिता नथमल चंदेलिया का निधन हो गया था। निधन होने के बाद से ही कांग्रेस के बड़े बड़े नेता श्रद्धांजलि देने के लिए उनके निज निवास पर पहुंच रहे हैं। साथ ही chirawa में भी श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया जा रहा है तथा विधायक के पिता को श्रद्धांजलि दी जा रही है।